हेलो दोस्तों दोस्तों जो हाल ही में Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से सिलेक्शन लिस्ट्स आई और उन सिलेक्शन लिस्ट्स में से किसी की भी वेटिंग लिस्ट नहीं थी, तो इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे जो सिलेक्शन लिस्ट्स आई उनमें से किस किस सिलेक्शन लिस्ट का अब वेटिंग लिस्ट आ सकता है। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने क्वेश्चन पूछा था, तो जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट की तरफ से जो ऑर्डर आया था तो उसी ऑर्डर के मुताबिक दो ऑर्डर्स मैंने आपको ऑलरेडी प्रीवियस वाली वीडियो में बताई कि वो क्या थे, और अब हम बात करेंगे तीसरे ऑर्डर के बारे में और इसमें हम जानने की कोशिश करेंगे कि वेटिंग लिस्ट जो है वो किस किस सिलेक्शन लिस्ट का आ सकता है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करें, और अगर आप फेसबुक पेज पे ये वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को आप लाइक करें, फॉलो करें, ताकि आपको फेसबुक पेज पर भी डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो दोस्तों ये तीसरा ऑर्डर है जो कि जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट की तरफ से आया है और ये वन टाइम रिलैक्सेशन का ऑर्डर आया है वेटिंग लिस्ट के बारे में, जो कि आर्टिकल 309 के अंडर में निकाला गया है कॉन्स्टिट्यूशन के। और यहां पर बताया गया है कि जो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो वन टाइम रिलैक्सेशन दे रहे हैं, एग्जेप्शन दे रहे हैं रिक्रूटमेंट एजेंसीज को, जिन एजेंसीज में Jammu and Kashmir public service commission यानी जेकेपीएससी आता है और Jammu and Kashmir service selection board यानी जेकेएसएसबी आता है, कि वो एक वेटिंग लिस्ट ड्रॉ करे, यानी वो एक वेटिंग लिस्ट बनाए, और ये जो वेटिंग लिस्ट है उन सभी सिलेक्शन लिस्ट्स का बनाए जो सिलेक्शन लिस्ट निकाली गई थी सेवेंथ सितंबर 2023 के बाद। तो जो भी सिलेक्शन लिस्ट आई, चाहे फिर वो जेकेपीएससी की आई हूँ या फिर वो जेकेएसएसबी की आई हूँ, और जो 7 सितंबर 2023 के बाद निकाली गई थी जो भी सिलेक्शन लिस्ट आई, उन सभी सिलेक्शन लिस्ट्स का वो एक वेटिंग लिस्ट तैयार करे। हालांकि दोस्तों अगर हम वेटिंग लिस्ट को रेस्टोर करने की बात करें तो वेटिंग लिस्ट जो है ऑर्डर के मुताबिक वो 26 सितंबर 2023 से फोर्स में रहेगा, लेकिन ये वन टाइम रिलैक्सेशन है। और यहाँ पर अगर हम डेट की बात करें तो सेवेंथ सितंबर से जो सिलेक्शन लिस्ट निकाली गई तो उन सिलेक्शन लिस्ट पे भी अब वेटिंग लिस्ट आएगी। तो अब आपको देखना है कि जो आपकी सिलेक्शन लिस्ट आई जिसमें आपने अप्लाई किया था, तो अगर वो आपकी जो सिलेक्शन लिस्ट है वो सेवेंथ सितंबर के बाद Jammu and Kashmir service selection board या फिर जेकेपीएससी ने निकाली, तो उन सभी सिलेक्शन लिस्ट का भी अब एक वेटिंग लिस्ट जो है वो बनाया जाएगा। और वेटिंग लिस्ट जो है ये छः महीने तक का इनको टाइम दिया गया है, यानी जो डेट निकाली गई है सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर इनको सभी पोस्ट्स के लिए वेटिंग लिस्ट जो है Jammu and Kashmir service selection board और जेकेपीएससी को अब बनानी होगी। और वेटिंग लिस्ट कितने बच्चों की रहेगी, क्या परसेंटेज रहेगी वेटिंग लिस्ट लिस्ट के बारे में, कितने बच्चे वेटिंग लिस्ट में इनको इंक्लूड करने होंगे, वो सारा कल हमने वीडियो में डिस्कस किया है। दोस्तों, ये थी एक important update Jammu and Kashmir government की तरफ से जो कि वेटिंग लिस्ट के बारे में थी। अब जो वेटिंग लिस्ट्स हैं वन टाइम रिलैक्सेशन के अंडर सेवन्थ सितंबर 2023 के बाद जो भी सिलेक्शन लिस्ट आई उनकी एक वेटिंग लिस्ट जो है वो प्रिपेयर की जा रही है और ये वन टाइम रिलैक्सेशन दी जा रही है। हालांकि अगर हम वेटिंग लिस्ट को रेस्टोर करने की बात करें तो वो 26 सितंबर रहेगा। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं ये वीडियो को करता हूं एंड। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। इसके अलावा ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेली वीडियोस, अपडेट्स और नोटिफिकेशन पाने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके अलावा बेल आइकन आप ज़रूर प्रेस किया करें। अगर आप फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को आप लाइक करें, फॉलो करें, ताकि आपको फेसबुक पर भी डेली वीडियोस, अपडेट्स और नोटिफिकेशन मिलती रहें। तो दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।